दुगनगर निगम की अंदेखी कहलो या किसी की महरबानी से शहर के मुख के मार्ग पर कबजा कर रुजाना या तयाद बाधित कर आम जंता को परिशान किया जा रहा है। इस पर निगम की कोई कारवाई नहीं करना उसकी लचरता दर्शाता है। इस परिशर के बिल्डिंग में ही कबाड़ी, ट्रांसपोर्टर, बिल्डिंग मटेरिल की दुकान उनने कबजा जमा रखा है। आप देख सकते हैं कि दुर्गवाड आट से चंडी मंदिर पहुंच मार्ग में सड़क की एक तरफ ट्रांसपोर्टर के लगेज बिखरे पड़े हैं। तो वहीं दूसरी तरफ सड़क किनारी लगी बिल्डिंग मटेरिल की दुकान का सड़क में फैली रेती से यातायत विवस्था बातित हो रही है। देखने वाला यहां पर कोई नहीं है, बस इस सिस्टम का आमजनता शिकार बन रही है और परिशान हो रही है। बहरार अब देखना होगा कि क्या दुरुग नगर निगम द्वारा इस अवस्था पर कारवाई कर सड़क बातित करने पर कारवाई की जाती है या फिर जनता की परिशानी से कोई सरुकार नरग बस अपनी ही मनमानी कर आँख मूद ली जाती है। ACN News के दुरुग से नसीम फारुकी की रिपोर्ट